नमस्ते गाइस, तो ये वीडियो बेसिकली कल के इवेंट के बारे में रहने वाली है, जहां पर सबसे पहले बात करते हैं light heavyweight champion Alex Pereira और jiri prochazka के बारे में। तो jiri prochazka को alex pereira ने हेड किक से नॉकआउट किया था, बट ये हेड किक के पीछे का रीजन एक काफी जीनियस वाला रीजन है, जहां पर एलेक्स ये रिवील करता है कि जब फाइट से पहले लॉकर रूम के अंदर वो वार्म अप कर रहे थे तो वहां पर उसका कोच उसे एक वीडियो को शो करता है, जिधर ये वीडियो थी jiri prochazka की और वो वार्म अप कर रहा था लेग किक्स को डिफेंड करने का। तो बेसिकली यहां पर एलेक्स का कहना है कि उसे लगता है कि इस फाइट में jiri prochazka काफी ज्यादा फोकस था लेग किक्स को डिफेंड करने में, जिसकी वजह से उसके हैंड्स बहुत ही ज्यादा डाउन थे। जहां पर वार्म अप वाली वीडियो और फिर फाइट में उसके हैंड्स को देखने के बाद उसने ट्राई की कि वो हेड किक को भी एक्सप्लोर करे और वो इस हेड किक से एंड अप करता है jiri prochazka को नॉकआउट करके। तो इस फाइट से पहले एलेक्स ने काफी अच्छा फाइट आईक्यू दिखाया और ड्यूरिंग the fight भी उसने इस चीज को रियलाइज किया कि jiri prochazka अपने राइट गार्ड को नीचे रख रहा है, जिधर इसका रिजल्ट उसे मिलता है कि वो jiri prochazka को नॉकआउट करके लाइट हैवीवेट बेल्ट को रिटेन करता है। तो अब जिस वीडियो की बात हो रही है वो फाइनली मुझे मिल चुकी है, जहां पर हम देख सकते हैं कि jiri prochazka एलेक्स की लेग किक्स को डिफेंड करने के लिए वार्म अप कर रहा है। ऑल्सो इसी के साथ अब alex pereira से बीट होने के बाद jiri prochazka ने भी अपनी स्टेटमेंट को रिलीज कर दिया है, जहां पर टू बी ऑनेस्ट अब मुझे jiri prochazka के लिए थोड़ा सा और बुरा लग रहा है, जिधर बेसिकली उसका ये कहना था कि उसे फाइटिंग में और भी ज्यादा इवॉल्व होने की जरूरत है और अगर वो अपनी फाइटिंग को इंप्रूव नहीं कर पाया तो फिर वो कभी भी फाइट नहीं करेगा।
Hello everyone. <clears throat> Thank you for all your support. Thanks to you, Alex, for a fight. It was better. I need to evolve to the next level or don't fight again. So it's simple to be the strongest. This is the way. Thank you. See you in the gym.
तो ये एक्चुअली में काफी सैड होगा अगर सच में ऐसा हो जाता है, जिधर jiri prochazka काफी टाइम तक फाइट ही नहीं करता है। और यहां पर मुझे ऐसा लगता है कि jiri prochazka ऑलरेडी एक टॉप टियर का फाइटर है, बट कभी कभार फाइटिंग करियर में कुछ ऐसे ओपोनेंट्स आते हैं जिनसे कुछ फाइटर्स विन नहीं कर पाते हैं। पर इसी के साथ I definitely want कि jiri prochazka थोड़ा सा टाइम ऑफ ले ले। उसने काफी जल्दी दो फाइट्स की हैं जिधर उसने बहुत ही ज्यादा डैमेज लिया है, बीट अलेक्जेंडर रैकिच की फाइट और अब alex pereira की फाइट, तो दोनों फाइट में उसने अपने हेड में काफी डैमेज लिया है, तो डेफिनेटली उसे थोड़ा सा रिकवरी टाइम चाहिए, जहां पर I really don't mind अगर वो इस साल फाइट नहीं करता है और अपना रिटर्न करता है नेक्स्ट ईयर।
और अब moving on to the next update, तो अब बात करते हैं alex pereira और Magomed Ankalaev के बारे में। तो alex pereira के विन करने के बाद Magomed Ankalaev ने मल्टीपल ट्वीट्स किए, जहां पर पहले भी वो ये चीज बोल चुका है और अब उसने बेसिकली डबल डाउन किया है कि वो एलेक्स के अगेंस्ट अपनी रेसलिंग को यूज नहीं करेगा। तो ये ऑडियो को रिकॉर्ड करते टाइम जस्ट अभी मैंने देखा कि Magomed Ankalaev ने और भी ज्यादा ट्वीट्स किए हैं। तो let's see Magomed Ankalaev का क्या कहना है alex pereira के बारे में। तो Magomed Ankalaev ट्वीट करता है, जहां पर सबसे पहले वो alex pereira को कॉन्ग्रेचुलेट करता है उसकी विन के लिए, बट फिर वो डायना वाइट को टैग करके ये बोलता है कि वो रेडी है alex pereira के साथ फाइट करने के लिए और इस फाइट में उसे अपनी रेसलिंग की भी जरूरत नहीं है, उसकी स्ट्राइकिंग ही इनफ है, जहां पर वो alex pereira की चिन को टेस्ट करेगा। वो बिलीव करता है कि वो alex pereira को नॉकआउट कर देगा। लाइट हैवी वेट डिवीजन के सारे top rank fighters already knockout हो चुके हैं, जहां पर वो बिलीव करता है कि वही इस लाइट हैवी वेट डिवीजन का सबसे बेस्ट फाइटर है पूरे प्लेनेट में और कोई भी उसके लेवल का नहीं है। जहां पर Magomed Ankalaev ने यह भी कहा कि वो बिलीव करता है कि बाकी फाइटर्स के तरह alex pereira उससे स्केर्ड नहीं है। ऑल्सो कल Magomed Ankalaev ये भी ट्वीट करता है कि सारे लोग उस पर बिलीव करो कि वो alex pereira को नॉकआउट करने वाला है, उसे रेसलिंग करने की भी जरूरत नहीं है, alex pereira की चिन ऑलरेडी जा चुकी है, जहां पर वो एलेक्स के लिए काफी डेंजरस फाइटर है। तो अब रिसेंट ट्वीट्स के बारे में बात करें तो जैसे तुम्हें पहले पता होगा कि Magomed Ankalaev ने alex pereira को कॉल आउट किया था अबू धाबी के लिए, बट ये चीज काफी लोगों को ठीक नहीं लगी क्योंकि वो एक चैंपियन नहीं है, तो वो शॉट्स को कॉल नहीं कर सकता कि कहां पर चैंपियनशिप फाइट होगी। इसीलिए अब Magomed Ankalaev ने एक नया ट्वीट किया है जहां पर उसका ये कहना है कि ये फाइट अबू धाबी होती है या फिर न्यूयॉर्क होती है, ये चीज उसके लिए मैटर नहीं करती है, वो एनीवेयर एनी टाइम रेडी है alex pereira को नॉकआउट करने के लिए। ऑल्सो इसी के साथ alex pereira और Magomed Ankalaev के फैंटेसी ऑड्स भी निकल के आ चुके हैं, जहां पर हम देख सकते हैं कि Magomed Ankalaev इस फाइट को जीतने के लिए एक फेवरेट है, वेयरएज alex pereira इस फाइट को जीतने के लिए एक अंडरडॉग है। तो इसी चीज को शेयर करते हुए Magomed Ankalaev का यह कहना था कि कोई भी बिलीव नहीं करता कि वो उसे बीट कर सकता है और इवन ऑड्स मेकर को भी ये पता है कि एलेक्स उसे बीट नहीं कर पाएगा, इसीलिए वो इस फाइट में फेवरेट है विन करने के लिए, जहां पर वो जीरो टेक डाउन करेगा और वो alex pereira को नॉकआउट करेगा। तो बेसिकली हम बोल सकते हैं कि Magomed Ankalaev की साइड से काफी बड़ी स्टेटमेंट्स आ चुकी हैं, जहां पर ऑलमोस्ट ये कंफर्म है कि Magomed Ankalaev ही alex pereira का नेक्स्ट ओपोनेंट रहने वाला है। तो क्या Magomed Ankalaev Alex Pereira के साथ जरा भी रेसलिंग नहीं करेगा और सिर्फ उसके साथ स्ट्राइकिंग करेगा, और क्या ओनली स्ट्राइकिंग अप्रोच से वो alex pereira को हरा सकता है, वो भी बाय नॉकआउट? मेरी इसमें ओपिनियन ये कि ये काफी स्टूपिड होगा अगर Magomed Ankalaev बाकी फाइटर्स की तरह सिर्फ डिसाइड करता है कि वो alex pereira के साथ स्ट्राइकिंग मैच करेगा और अपनी रेसलिंग को कंप्लीटली अबैंडन कर देगा।
अब स्टाइलिस्टिकली अगर देखा जाए इंक्लूडिंग Magomed Ankalaev की रेसलिंग, तो ये fight on paper Magomed Ankalaev के लिए एक काफी अच्छी फाइट है, जहां पर ऑड से मैं एग्री करता हूं, क्योंकि अगर Magomed Ankalaev ने यहां पर ग्रैपलिंग को यूज किया तो डेफिनेटली उसके ज्यादा चांसेस हैं alex pereira को बीट करने के लिए। बट जैसे कि हम सब देख सकते हैं कि Magomed Ankalaev ने डबल डाउन किया है कि वो alex pereira के साथ रेसलिंग ही नहीं करेगा, तो फिर मेरी ओपिनियन में ये फाइट कंप्लीटली स्विच हो जाती है और यहां पर मैं ज्यादा चांसेस दूंगा कि alex pereira इस फाइट को जीतेगा अगर Magomed Ankalaev ने रेसलिंग नहीं की। एंड में मेरा यही कहना है कि ये काफी लो फाइट आईक्यू वाली बात हो जाएगी, जस्ट लाइक माइकल चैंडलर या फिर जस्टिन गेची वाली बात, जहां पर रेसलिंग आते हुए भी फाइटर चूज कर रहा है कि वो रेसलिंग नहीं करेगा। अब don't get me wrong, definitely Magomed Ankalaev Alex Pereira को नॉकआउट कर सकता है, ये सेकंड हाईएस्ट डिवीजन है तो डेफिनेटली हर किसी के पास पावर होती है वो वन पंच नॉकआउट करने की, और फॉर श्योर Magomed Ankalaev के पास भी ये पावर है। बट ये चीज मुझे फाइटर से जरा भी समझ नहीं आती कि जब फाइटर्स कोई फाइट अपनी ईगो पे ले जाते हैं और जो नेसेसरी होता है विन करने के लिए वो चूज करते हैं कि वो वैसे फाइट नहीं करेंगे। alex pereira के साथ कोई भी फाइटर ले आओ, किसी के लिए भी इजी नहीं है उसके साथ ओनली स्ट्राइकिंग मैच करना, वो काफी टाइम से किक बॉक्सिंग करते आ रहे हैं। तो अगर यहाँ पर सिर्फ Magomed Ankalaev स्ट्राइकिंग करता है तो मुझे तो ऐसा लगता है कि काफी चांसेस होंगे कि Magomed Ankalaev तो नहीं but Alex Pereira Magomed Ankalaev को नॉकआउट कर दे। ये ऑलमोस्ट सर्टेन है कि अगर alex pereira ने अपने लेफ्ट हुक को क्लीन लैंड कर दिया तो Magomed Ankalaev हो या फिर कोई और फाइटर हो, वो फाइटर ग्राउंड में जाने वाला है। बट क्या तुम्हें लगता है कि ये करेक्ट चॉइस है कि Magomed Ankalaev ने चूज किया है कि वो ओनली स्ट्राइकिंग करने वाला है, वो अपने सबसे बड़े वेपन यानी कि रेसलिंग को यूज नहीं करेगा, और क्या वो ऐसे विन कर भी सकता है या फिर नहीं? Do let me know in the comments. अब पोस्ट फाइट इंटरव्यू में एलेक्स से भी Ankalaev के बारे में पूछा गया तो बेसिकली यहां पर एलेक्स का ये कहना था कि उसके हैंड में नहीं है कि वो किसके साथ फाइट करे, हर कोई डिजर्व करता है उसके साथ फाइट करना इंक्लूडिंग Magomed Ankalaev, और एंड में ये मैटर करता है कि ufc कौन से ओपोनेंट को पिक करती है। ऑल्सो रिपोर्टर जब इसके फॉलोअप में ये पूछता है कि अगर Magomed Ankalaev भी उसका नेक्स्ट ओपोनेंट रहा तो यहां पर alex pereira कहता है anybody. But not only this, fight के बाद मुझे एलेक्स का एक और इंटरव्यू मिला है जहां पर वो Magomed Ankalaev की बात कर रहा है और उसका बेसिकली ये कहना था कि जब वो Magomed Ankalaev को बीट कर देगा तो फिर लोग ये बोलने लग पड़ेंगे कि Magomed Ankalaev नो लॉन्गर एक टॉप फाइटर है। और अब moving on to the next update, तो यहां पर मैं बात करना चाहता हूं Ian Garry और shavkat rakhmonov के बारे में। तो बेसिकली अपने पोस्ट फाइट इंटरव्यू में Ian Garry का यह कहना था कि वो स्टिल अनडिफीटेड फाइटर है और वो वेल्टरवेट बेल्ट को लेने के लिए आ रहा है। तो यहीं पर मैं क्लियर कर देता हूं कि there is no वे कि कोई भी ufc में Ian Garry को ऐसी बोरिंग परफॉर्मेंस करने के बाद टाइटल शॉट देने वाला है।
बट इसके बाद शावकात के बारे में Ian Garry का ये कहना था कि वो शावकात को पूरा रिस्पेक्ट करता है, वो पहले भी ट्रेन कर चुके हैं, बट वो आ रहा है शावकात के जीरो को लेने के लिए और वो ट्रूली बिलीव करता है कि वो shavkat rakhmonov को बीट कर देगा। तो अब इसका रिप्लाई shavkat rakhmonov ने भी दे दिया है, जहां पर शावकात का यह कहना था कि it's looking like Ian Garry भूल चुका है कि उनकी ट्रेनिंग में क्या हुआ था, बट नो वरीज, वो फ्यूचर में Ian Garry को रिमाइंड करवा देगा। तो अब जिसे नहीं पता, यहाँ पर shavkat rakhmonov इनडायरेक्टली उस र्यूमर की बात कर रहा है जिधर एक काफी बड़ा र्यूमर चला था और ये basically I think Leon Edwards ने लीक किया था कि जब Ian Garry शावकात के साथ ट्रेन कर रहा था तो ट्रेनिंग में shavkat rakhmonov Ian Garry को नॉकआउट कर देता है। अभी अगर शावकात और Ian Garry की फाइट हो जाती है तो मेरे माइंड में इसका कोई भी डाउट नहीं है कि शावकात इस फाइट को डोमिनेंटली विन करने वाला है। ऑल्सो Ian Garry ने एक बहुत ही फनी बात बोल दी, जहां पर वो खुद को alex pereira के साथ कंपेयर करता है, जिधर उसका ये कहना था कि जब बात आती है काफ किक्स की तो उसे लगता है कि वो बेस्ट है alongside Alex Pereira. I really don't think कि जो उसने परफॉर्मेंस दी है उसके बाद उसको किसी भी वे से खुद को कंपेयर करना चाहिए alex pereira के साथ। और अब moving on to the next update, तो यहां पर मैं बात करना चाहता हूं फेदरवेट फाइटर डिएगो लोपेस के बारे में। तो राइट now तुमने नोटिस किया होगा कि काफी लोग रिस्पेक्ट कर रहे हैं डैन इगे की, जो I truly think कि वो डिजर्व करता है। उसने लिटरली इस फाइट को 4 आवर्स के शॉर्ट नोटिस में लिया है, जो खुद में ही बहुत ही इंसेन है। बट यहां पर हमें रिस्पेक्ट करनी होगी डिएगो लोपेस की भी, क्योंकि वो फेदरवेट डिवीजन के लिए एक काफी बड़ा फाइटर है, जहां पर फाइट से पहले वो पूरा 146 तक का वेट कट करता है और फिर उसको रात को नींद से उठाया जाता है ये बताने के लिए कि फाइट होने वाली है 155 पाउंड्स में, जहां पर वो इस फाइट के लिए एग्री कर जाता है और फिर फाइट से कुछ आवर्स पहले उसे ये बताया जाता है कि फाइट ही कैंसिल हो चुकी है और अब उसका कंप्लीटली डिफरेंट स्टाइल का ओपोनेंट रहने वाला है, जहां पर ऑल्सो ये फाइट अब 155 की नहीं बल्कि 165 पाउंड्स में होगी। तो यही सब जानने के बाद ट्रूली डिएगो लोपेस को हमें रिस्पेक्ट करना होगा कि उसने वेट को कट करने के बाद स्टिल एग्री कर लिया कि वो 165 पाउंड्स में भी फाइट करेगा। बट अब रिसेंटली डिएगो लोपेस इस चीज को लेकर और भी ज्यादा इंफॉर्मेशन को रिवील करता है, जहां पर सबसे पहले तो अपने पोस्ट फाइट इंटरव्यू में डिएगो लोपेस का यह कहना था कि जब उसने ये बोला कि वो किसी भी फाइटर के साथ किसी भी वेट में और कहीं पर भी फाइट करेगा तो वो इस चीज के लिए ट्रूली स्टैंड करता है और इस फाइट ने ये शो कर दिया। अब इसके बाद डिएगो लोपेस का एक और ट्वीट आता है जहां पर वो इस चीज को रिवील करता है कि ufc उसे ऑलरेडी उसकी सैलरी देने के लिए रेडी थी और उसे यह बताया गया कि उसे फाइट करने की जरूरत नहीं है। बट जैसे वो हमेशा बोलता है एनीवन एनी टाइम एनीवेयर, तो वो इस चीज के लिए स्टैंड करता है और इसीलिए उसने इस फाइट को एक्सेप्ट कर लिया। तो I do think कि डिएगो लोपेस की साइड से ये बहुत ही सैवेज चीज है, क्योंकि वो बिना फाइट किए भी पूरे मनी के साथ होम जा सकता था, बट उसने डिसाइड किया कि वो स्टिल फाइट करेगा और फाइट को भी अगर हम देखें तो दोनों फाइटर्स ने फाइट में डिलीवर किया और ये फाइट मेन कार्ड की सेकंड बेस्ट फाइट रही। So that's it for today guys, आज की फाइट वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।